नवश्कार मैं उप्रिया आपका स्वागत है बिहारी नियूज में आज के इस वीडियो में हम दर्भंगा के परेटन्स थलों के बारे में जानेंगे बिहार की सांस्कृतिक राजधानी कहे जाने वाले दर्भंगा एक अध्वुद परेटन्स थल है यह जुला लोग कला शैली की समरिध परंपरा और मिथला पेंटिंग के लिए भी जाना जाता है तो चलिए जानते हैं यहां के मुखे दर्शुन यह स्थलों के बारे में पहला है अहिल्या स्थान अहिल्या स्थान या मंदिर अहियारी गाउ में स्थित एक एतिहासिक प्रसिद मंदिर है रामायन के अनुसार जब भगवान राम अपने गुरू और छोटे भाई लक्षमन के साथ मिथला होते हुए जनकपुर जा रहे थे तो उनका पैर एक पत्थर से चुग गया और वो पत्थर एक औरत बन गई वो औरत और कोई नहीं अहिल्या थी वो पत्थर इसलिए बन गई थी कि वो अपने पती गौतम रिशी के श्राप से अभी श्रापित थी जो स्थान पर वे पत्थर से औरत बन गई वहीं पर यह भव्य मंदिर स्थापित हैं अहिल्या स्थान में हर साल दो बार व्रिहत मेला लगता है एक हिंदी महीने के चैत्र में रामदवमी के अफसर पर और दूसरा अगहन महीने के विवाह पंचिमी के अफसर पर कुशेश्वर सान शिव मंदिर एवं पक्षी विहार की बात करें तो यह एक शिव मंदिर है जो कि रामायन काल का माना जाता है यह मंदिर मिथला में बावाधाम के नाम से रूप से प्रचुरित है इस मंदिर में उत्तर विहार नेपाल और जहारखंड तक के भक्त गन गोशित किया गया है विशेश परिस्थिति के वाले इस भूचेत्र में स्थानिये साइबेरियाई तथा नेपाल भोटान पाकिस्तान अफगानिस्तान जैसे पडोसी देशों से आने वाले पक्षियों की अच्छी तादाद दिखाई देती है ललसर दिघोच माईल नक्ट गैरी, अगानी, हरियल, चाहा, रत्वा, गैबर जैसे पक्षि यहां देखे जाते हैं आगे हम बात करेंगे दर्भंगा राजपरिसर एवम किला की दर्भंगा के महराज का यह किला उत्तर भिहार के दुरलभ और आकरशक इमारतों में से एक है भारत सरकार के पुरा एवम संस्कृति के संग्रक्षकों में गिना जाता है स्वर्गिय महेश ठाकुर द्वारा स्थापित दर्भंगा राजकिला परिसर अब एक आधुनिक स्थल एवम सिक्षा केंद्र बन चुका है भावे एवम योजना बध तरीके से अभी कल्पित महलो मंदिरों एवम विश्विद्याले द्वारा उपियोग में लाए जा रहे हैं अगर आप इतिहास मेरूची रखते हैं तो आपको यहाँ अवश्य जाना चाहिए अगला हम बात करेंगे होली रोजरी चर्च के बारे में दर्भंगा स्टेशन से दक्षिन की ओर दिगधी पोखरे के 2018 में स्थापित यह गिर जाघर रोमन क्याथोलिक संप्रदाय का महत्वपून पूजा सल है भूकंप में च्षाति ग्रस्त होने के बाद 1991 में फिर से इसका निर्मान करवाए गया चर्च के बाहर इसा मसीह का एक प्रतिमा बना है दर्भंगा में एक प्रोटो स्टेट चर् पूर जाए यह संग्रहाले दर्भंगा राज परिवार की सम्रिधी का सजीव एहसास कराती है अन्य गंतव्य स्थानों में आप दर्भंगा टावर और बुर्ज जा सकते हैं दर्भंगा स्टेशन से दो किलोमीटर पस्चि में मुख्य बाजार में यह मिनार बना है जिसके चारो और घड़ी स्थापित है इसके अलावा आप मिर्जापुर्ग में गुरुद्वारा जा सकते हैं यहां प्रतेक वर्ष गुरु गोविंद सिंग की ज्यनती पर लंगर का आयोजन किया जाता है श्यामा मंदिर जा सकते हैं जो कि महेश्वर क्यांपस में स्थापित है मही स्थानिय स्वाद की बात करें तो खीर उत्तर बिहार के दर्भंगा छेतर का फेमस रेसिपी है यह दूध चीनी और मखाने के साथ बनाए जाने वाली एक स्वीट डिश है आपको बता दे कि मखाने के लिए दर्भंगा प्रसिद है तो दोस्तों बिहार के परेटन स्थ स्थलों के बारे में बताया अगले वीडियो में हम आपको बिहार के अन्य जिलों के दर्शनिय स्थलों के बारे में जरूर बताएंगे अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल बिहारी न्यूज को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक एवं शेर करें बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारा कोई भी अपडेट आप तक जल्द पहुँच सके इसके साथ ही अगर आप इस जिले के हैं या आपने इस जिले का भ्रवन किया है तो आपके नुसार इस जिले में सबसे प्रसिध स्थल कौन सा है अपना जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद